सो हेलो एवरीवन, ये है सोना बी एल डब्ल्यू के क्वार्टर टू के रिजल्ट। तो यहाँ पर देखते हैं कि इस शेयर के रिजल्ट कैसे रहे हैं। शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर इस शेयर के टोटल इनकम से। तो ईयरली बेसिस में यहाँ पर जो इनकम है वो around six thousand sixty three million थी, जो क्वार्टरली बेसिस में seven thousand four hundred fifty six million यहाँ पर हो गई है। यानी क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर जो शेयर की इनकम है वो इंक्रीज हुई है। अब बात कर लेते हैं टोटल एक्सपेंसेस की। तो टोटल एक्सपेंसेस ईयरली बेसिस में four thousand nine hundred sixty seven million थे, जो क्वार्टरली बेसिस में five thousand seven hundred sixteen million यहाँ पर हो गए हैं। यानी इनकम के साथ साथ यहाँ पर जो है शेयर के एक्सपेंस भी इंक्रीज हुए हैं। अब बात करेंगे आगे हम इस शेयर के टोटल कॉम्प्रहेंसिव इनकम की। 776 मिलियन इस शेयर का ईयरली बेसिस में जो है टोटल कॉम्प्रहेंसिव इनकम था, जो क्वार्टरली बेसिस में 1247 मिलियन यहाँ पर हो गया है। यानी क्वार्टरली बेसिस में यहाँ पर जो शेयर की इनकम है वो इंक्रीज हुई है। अर्निंग पर शेयर यहाँ पर जो है वन रुपये पॉइंट फोर्टी टू पैसे था, अब जो है टू रुपये पॉइंट ट्वेंटी थ्री पैसे के अराउंड यहाँ पर हो गया है। ओवरऑल एनालाइज करने के बाद देख सकते हैं शेयर के रिजल्ट यहाँ पर बढ़िया रहे हैं। इस मंथ तक का जो शेयर का मैक्सिमम टारगेट है यहाँ पे वो राउंड वैसे तो आपको फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपये से लेकर फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपये के बीच में मैक्सिमम टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो होल्ड करके रखना चाहते हैं तो टू वीक्स के अराउंड तक इस शेयर को होल्ड करके फिर इस शेयर को सेल करना चाहे तो यहाँ पर सेल भी कर सकते हैं।